। हल्लो दोस्तों ड्रीमाप भारत के यूटीज्टूब चैनल में आप सभी स्वागत है दोस्तोंं इसी घ्री में दोस्तों हम आप आपके वीडियो हम लेका आये है vanilla 3 यों तो हम देखेंगे दोस्तों इन में कौन कौन सबुख वारत के ऐसे व्यक्तित है जिनने समाज को देश को आजात करने के लिए समाज को एक नई दिशा देने के लिए इन्हाने अपना सब कुछ जो है निचावर कर देखें दोस्तों आपने प्राणों की आहुति दिये दी दोस्तों तो आज लोंग देखते हैं दोस्तों वाम पंती आंदूलन को को प्रेधित करने वाले क्या। दोस्तों देखते हैं मानवेंदरनाफ राय को हिरा राम प्रशाद बिश्मिल्द श्रीपाद अम्रीत डांगे अश्फाक उल्ला खान राजंदरनात लाहिडी भगवती चरड बोहरा चंशेखर आजाल शुकदेव थापर भगत सिंग शिवराम हरी राजगूर और डाक्टर राम मनुहर लुहिया जी हाँ डाक्टर राम मनुहर लुहिया अब दोस्तों कैकर चलों से महरत्पूर कर से यह कौन ऐब कार कीजा कर दिया है तो दोस्तों हम कॉंसेप्ट के साथ-साथ इन से संबधित जितने भी फैक्ट है जोटों हम हर इस पर अज़र्षा करेंगे तो आयरे दोस्तों देखते हैं मानमिंदन जनाथ राय मानमिंदन लिय दोस्तों यह radical democratica कि अस्थापना करते हैं और यह लेनिन लेनीन के निमंदर पर धो समय का थायो मानवेंदर घराया कका दोस्टो है मानवेदानाथ रायका इसकवाद दोस्तों हम देखते हैं सचिंदानाथ सन्याल के बारे में सचिंदानाथ सन्याल ये सचिंदानाथ सन्याल ये बहुत बड़े करांतिकारी हैं बहुत महान करांतिकारी थे दोस्तों सचिंदानाथ सन्याल इन्होंने लहोर और कासी इन्होंने दोस्तों ताहाओर कि और कासी रेजिमेंट तेलि नहगर किया था कि एक रेजिमेंट तेया था एक क्या की किस ने तयार किया था नुञार कासी में घृजिमनेंट की अस्थापना कि लिए कि भारत को आजात कराने के लिए इसके बाद यह जब पुना है इन पर क्या होता है दोस्तों कि इन्हें काले पानी की सजा हो जाती है इन्हें साजिंदर नासन्याल क्या होता है काले पानी की सजा हो जाती है और जब यह पुना छोड़ते हैं जब यह पुना छोड़ते हैं दोस्तों साजिंदर नासन्याल बा सजिंदना सन्याल क्या करते हैं उसको इस्टेंड करने में पुना ये लग जाते हैं दोस्तों इसके बाद हिंदूस्तान गड़तांत्रिक शंस्ता को इस्टेंड करने में सजिंदना सन्याल पुना लग जाते हैं दोस्तों इसके बाद पुना दोस्तों दुबारा जो है इनको काले पानी की सजा हो जाती है सचिंदरनाज सन्याल को दोस्तों दूसरी बार क्या होती है उने इनको सचिंदरनाज सन्याल को क्या होता है काले पानी की सजा हो जाती है इनकी दोस्तों इनकी एक महत्थपूर पुस्तक है दोस्तों वो है बंदी जीवन कौन सी पुस्तक है दोस्तों बंदी जीवन पुस्तक है जिसे करांतिकारियों का बाइबिल कहा जाता है जिए दोस्तों करांतिकारियों का बाइबिल किसकी पुस्तक को कहा जाता है तो सचिंदर नास सैन्याल का और वो पुस्तक कौन सी दोस्तों बंदी जीवन बंदी जियोन पुछतक थी जिसे करांदिकरियों का बाइबिल कहा जाता है इसके बाद दोस्तों इसके बाद हम देखते हैं राम प्रशाद बिश्मिल के बारे में राम प्रशाद बिश्मिल यह यानि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसीएसन हिंदुस्तान डिपब्लिकन एसोसीएशन के यह संस्थापक सदेश थे दोस्तों कौन राम प्रशाद बिसमिल दोस्तों हिंदुस्तान डिपब्लिकन एसोसीएशन हिंदुस्तान डिप्रब्लिकन एसोशीएशन ये चारे के क्या थे दोस्तों ये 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 कि ये संसापक सदे से दोस्तों कौन राम प्रशाद बिस्मिल और ये मैनपुरी और काकोरी मैनपुरी और काकोरी शड़ेंद में दोस्तों ये सामिल रहते हैं मैंपूरी मैंपूरी और काकोरी मैंपूरी और काकोरी सडियंद में दोस्तों मैंपूरी और काकोरी जैसे सडियंद में या कांड में यह क्या होते हैं इन्वालव रहते हैं कौन दोस्तों राम प्रशाद होते हैं इनकी पुख है इनकी एक पुख है किसकी पुस्तक है कि कौन से पुस्तक है? किसके बाद दोस्तों काकोरी शडियन्द के तहत ही इन्हें जो है दोस्तों गोरखपुर में कहा दोस्तों गोरखपुर जेल में इन्हें फांसी दे दी जाते हैं किसे दोस्तों राम प्रशाद बिसमल को गोरखपुर जेल में क्या होती है दोस्तों फांसी दे दी जाती है इस गजल थी शर्फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है वो गजल किस की थी दोस्तों वो गजल राम प्रशाद बिस्मिल की ही थी राम प्रशाद बिस्मिल की ही क्या थी दोस्तों वो गजल थी इसके बाद दोस्तों हमने देखा दोस्तों कि ये ये चारे ये चारे के संतावा बेरूक होती है और इनकी जो प्रशिदी गजल थी वह हम आप लूगों बताएं दोस्तों सरफ्रोशे की तामना अब हमारे दिल में है इसके पाद है दोस्तों स्री अम्रित पाद डांगे यह भारती कमनिश्पार्टी के संस्थापक शदस्थे दोस्तों संस्थापक थे कौन स्रीपाद अम्रित डांगे भारती कमनिश्पार्टी के क्या थे संस्थापक भारती कमनिश्पार्टी के क्या थे दोस्तों यह संस्थापक थे और भारती ब्यापा देंगें कई भारती बिध्यापार संग के दिग्दज नेता थी दोस्तो इसो 있어서ànhug देंगें की दोस्तों डांगे नहें दैस सोसलिष नामक समाचार पत्र भी दोस्तों ये कानपूर शड्यन्द के तहत स्रीम्रित पार नांगे को कानपूर शड्यन्द के तहत इनहें चार वर्ष की सजा हो थी और इनकी महत्पूर पूश्टक है दोस्तों गांधी वैं लेनिन इनकी क्या है दोस्तों इनकी महत्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्प चाहरे हिंदूस्तां रिपबिक नैंशी और 1927 में दोस्तों इन्हें फैज़ाबाद में फांसी दे जाती है किसको दोस्तों असफाग उल्ला खां को 1927 में फैज़ाबाद में क्या होती है फांसी दे दी जाती है दोस्तों क्यों कि काकवरी कांड में इन्माल होने के नाते इन्हें 1927 में क्या होती है दोस्तों फांसी देदी जाती है कब 1927 में कहां फैजाबाद में फैजाबाद के जेल में इने क्या होती है फांसी देदी जाती है दोस्तों किसे असफाक उल्ला खां को इसके बाद दोस्तों राजंदरनाथ लाहिडी राजंदरनाथ लाहिडी ये राजंद हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसीएसन के ये एक सक्री शदस्ट थे और इन्होंने अनुशीलन शमित के सस्त्रागार का इन्हें प्रमु के हिड़ी निवत किया गया था दोस्तों वाराणसी अनुशीलन समित के सस्त्रागार का इन्हें हड निवत किया गया था दोस्तों तिसे राजिंदर्नाथ लाही को और ये काकोरी कांड में भी इन्वाल्ब थी जिसकी वजे से इन्हें दोस्तों 1927 में 1927 में इन्हें गोंडा के상을 गरिया तो इन्हें इन्हें फान सी दे दिया था किसे दोस्तों राजांदानाथ लाहीड़ी को ये राजांदानाथ लाहीड़ी ये यचारे के स्दτιश्ते या कений 1976 Mr. बंगवाडी नमक पत्रिका का संपादन किया दोस्तो तो इसके बाद दोस्तो अब हम लोग देखते हैं भगवती चरण बहरा के कोद परते हैं इसके बाद दोस्तों इन्हों ने यह यच आर यस के सदस थे यच यस आरे हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसीयस है भगवती चरण बहुरा दोस्तों ये हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसीयस है हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसीयस है यह क्या थे दोस्तों यह सक्री शदस थे भगती चरण बहुना इन्होंने यह दोस्तों काकोरी कांड में सांडर्स हत्या में और लाहौर शडियंत में काकोरी कांड लाहौर शडियंत और शांडर्स हत्या में इन्वाल थे दोस्तों काकोरी कांड लाहौर शडियंत और सांडर लेकिन दोस्तों ये कभी भी दोस्तों कि इप पकड़े नहीं किये दोस्तों और ये दोस्तों इन्हें, मतलब ये बम बनाना जानते दोस्तों, ये बम बनाते थे, कौन? भगवती चरण, बहरा दोस्तों, इनकी एक पुस्तक भी है दोस्तों, बम दर्सन, बम दर्सन किसकी पुस्तक है दोस्तों? तो बम दर्सन जो है वह, भगवती चरण, बहरा की पुस्तक है दोस्तों, और नौजमान भारत सभा के दोस्तों नौजमान भारत सभा के ये प्रचारक सची भी थे नौजमान भारत सभा के ये क्या थे दोस्तों प्रचारक सची थे भगवती चरण बोहरा नौजमान भारत सभा के ये प्रचारक सची थे दोस्तों या प्रचारक सची थे इसके बाद भगवती चरण बोह रहा हैं इनकी पत्नी थी दोस्तों दुर्गा देवी इनकी पत्नी थी दुर्गा उती या दुर्गा देवी जो क्रांतिकारियों में दुर्गा भावी के नाम से प्रश्चित थी तो दोस्तों क्रांतिकारियों में दुर्गा भावी के नाम से प्रश्च में जब संडर की हत्या किये थे बगत सिंग और शुक्षदेव तो वहां से जो है उनको सही सलामत बचा के बचा के निकालने में किसका आम युगदान था दोस्तों तो दुरुगाभावी का ही युगदान था और वह दुरुगाभावी भगवती चरण बोहरा की क्या थी पत भेशावर कर दिया दोस्तों चंसीखर आजाद यह-स आर के संस्था फबाक थे दोस्तों यह-स पर इए हैं ये ये ओस आरे हिंदुस्तान सोसिलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन हिंदुस्तान सोसिलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन के क्या थे दोस्तों ये संस्थापक थे काकोरी कांड, शांडर्स हत्या, लाहौर असेम्बली बम कांड में यह involved थे दोस्तों कहा कहा involved थे दोस्तों तो काकोरी कांड सांडर्स हत्या और लाहाउर असेमली बम कांड में यह क्या थे दोस्तों यह involved थे कौन दोस्तों चंसेकर आजाद लेकिन संसेकर आजाद कभी भी दोस्तों अंगरेजों कोई हाथ नहीं लगे सेंशेकर राजाद कभी भी कभीए अंगरेजों के हाथ नहीं लगे इनके उपर दोस्तों काकोरी कearwarming सांडर सत्या और असेंव्ली काँड में इन्माल थे वो तो केस चल रहा था इसके पाथ दोस्तों दुबारा लाहौर और दिल्ली सडियन्द केस चलता है सैंसे कर राजाद पर दुबारा लाहौर और दिल्ली सडियन्द केस चलता है दोस्तों सैंसे कर राजाद पर दुबारा लाहौर और दिल्ली सडियन्द केस चलाया जाता है दोस्तों और आप लोग जानते हैं दोस्तों कि इलहाबाद के अलफरेड पार्क में अंग्रेजों से मुठभेड हो गई संसे का राजात की इलहाबाद के अलफरेड पार्क में अंग्रेजों से मुठभेड हो गई और उन्हें अंग्रेजों कैसे पता चला क्योंकि किसी मुखविर ने बता दिया कि हाँ यहाँ जो है इसके बाद क्या होता है कि वहां मुखविर हो जाती है किसकी चंसे का राजात की अंग्रेजों से और ये लड़ते रहते हैं लेकिन इन्होंने प्रण किया था कि मैं कभी भी अंग्रेजों के हाथ नहीं लगूँगा और जब इनकी सारी गोलियां खितम हो जाती हैं दोस्तों तो लास्ट बुलट जो बसती है उसी बुलट से जो है इन्होंने का किया अपने को गोली मार ली दोस्तों ऐसे ऐसे महान सपूत थे दोस्तों हमारे देश में इसे ऐसे महान सपूतों को दोस्तों सत्सत नमन करना चाहिए जिसकी वज़े से आज दोस्तों हम लोग अमनों और चैन की सांस ले रहे हैं तो कहीं कहीं वो किसकी देन है दोस्तों हमारे महान करांदिकारियों की देन है जिन्होंने हमारे कल के लिए अपना सब कुछ जोxton कर दिया दोस्तों इसके बाद दोस्तों शुकुदेव थापर स्कदीव थापर यह दोस्तों यह जेल में बंद कैदिएघन के लिए इन्होंने जेल में बंद कैदिएघन को संधर्छ किया है चैनल बंद कैदी ठाषर्फ के बारे इने देख रहे थी टिक हमने देखा दोस्तों कि शुगदेव थापर, जो जेल में बंद कैदियों के लिए, शुगदेव थापर, जेल में बंद कैदियों के, कैदियों को राजनायतिक दरजा दिलाने के लिए, उन्हें ने जो एक तरह से क्या-क्या, उनके अधिकारों के लिए, उनके हक के लिए लड़ाई-लड़ी, और इसके लिए इन्होंने क्या कि लड़ाई लड़ी इसके बात दोस्तों ये शुगदेव थापर ये सांडर्स की हत्या के एक मांत्र अभियुक्त थे दोस्तों शांडर्श की हत्यक क्या थे अब यूग तुथे दोस्तों कौन शुग देव ठापर इंहोंने दोस्तों लाहूर शुडएंद के तहरी नहीं क्या होती है हां सिदे जयाती दोस्तों 6 वाद दोस्तों देख थे भगत सिंग जी हां दोस्तों भगत सिंग एक महान करांदी काई देशां भगत सिंग भगत सिंग दोस्तों यह आरे और यह यह आरे यह आरे यह आरे यह यह आरे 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 कि यह सब्सक्राइए क्या थे चांट कर थे दोस्तों यह एक शक्री सद़स थे कौन दोस्थ और यह यारे के यह क्या थे सक्री शर्यस्ति दूस्तों यह नौज dialog EOS सब्हा के संस्थाफक बहुंते क्या थे संस्ताफच दे दोस्तों कौन अब वगज सिंग वगज सम्झ नौजमान भारस थाद के संस्थापक थे और येस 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 आरे और येस आरे के ये क्या से दोस्तों ये शक्री सदस थे राजगुरू के साथ मिल करके राजगुरू के साथ मिल करके और 1928 में दोस्तों भगेसिंग बट्क शॉर्दक के साथ मिलकरके दिल्ली सडियंत को अंजाम देत हैं और मैं शुकदेव के साथ मिलकर शुकदेव के साथ मिलकर को 9,23 में शंडर्श की हठ्या करते हैं धोस्तों, इसके बाद दोस्तों इन्हें लाहौरशडेंद के तहित ठीक लाहौर इसके बाद धूस्तों भगत सिंग दिलिए डिली असेम्बली बमकांड में दोस्तों बम फेकते हैं और पर्चा भी फेकते हैं लोगपाल बिल के विरोध में दोस्तों और इनका बम फेकने का मेन उतेश था दोस्तों कि ये बहरे कानों तक बहरे कानों तक जो है दोस्तों ये अपनी आवाज पहुचाना चाहते थे इसके बाद दोस्तों इन पर मुकद कойти के सेँगो इसके बाद ओसों सिव्राम हरी राजगुरू सिव्राम हरी राजगुरू लीक्न हरी राजगुरू इंदूस्तान सोचलिस्ट रिपब्लीकन एसोसियस है कि इंदुस्तान रिप्पप्लिकें एसोसयशन की रियotal एक शक्री शदस्त थे इन्होंने भगज सिंग के साथ मिल करें भगज सिंग के साथ मिल कर दूस्तों राजगुरु भगज संग के साथ मिल कर कि क्या करتे हैं लाहूर शड़ियंद के तहते दूस्तों माया राजगुरु को सद्वासीं देजाती है घृ संनल और हो दोस्तों में के तुर्टतों दोस्तों फांसी दे दी जाती है इसके बाद दोस्तों डाक्टर राममनुहर लुहिया राममनुहर लुहिया दोस्तों 1918 में कांग्रेश के अहमदाबाद के अधिवेशन के बाद ही क्या होते होते हैं दोस्तों राम नोर लुहिया यह राजदीट में शक्री होते हैं दोस्तों राजदीट में सुचक्री होते हैं दोस्तों इनके दाउच्य किसलारे समाजबादी पार्ट Beer कि के अस्थाबना के जाती दोस्तों कांग्रेश समाजवादी पार्टी के क्या थे यह संसापक सदस्य दोस्तों रामनोर लुया और इन्होंने समाजवादी बिचार धारा को दोस्तों रामनोर लुया समाजवादी बिचार धारा को न सिर्फ देश में न सिर्फ देश में वरन बिदेशु में भी इन्होंने समाजवादी बिचार धारा का परचार परसार किया इसके बाद दोस्तों उन्होंने एक सफल अभियान चलाया दोस्तों इनकी इनकी एक इनकी एक प्रचलित काफी प्रचलित पत्रिका थी दोस्तों जिसका इन्होंने समपादन किया था तो कांग्रेस सोचलिस्ट कांग्रेस सोचलिस्ट कांग्रेस सोचलिस्ट पत्रिका थी दोस्तों कांग्रेस सोचलिस्ट कांग्रेस सोचलिस्ट कांग्रेस सोच बुक थी दोस्तों अंग्रेजी हटाओ इनकी दो प्रसिद्वुक हैं दोस्तों अंग्रेजी हटाओ और हिंदू बना हिंदू इनकी दो प्रसिद्वुस्तक हैं अंग्रेजी हटाओ और हिंदू बनाओ हिंदू बनाम हिंदू इनकी दो प्रक्षिद पुछ तक हैं दोस्तों अब मुझे लगता है दोस्तों कि हमारी बाते लगों को सम् कम्लीट हो गई इन से जुड़े जीतने भी महत्वूर फैक्स है दोस्तों हमने पन बाई बन करके सब के बारे में दोस्तों बता दिया तो भारत जहीं